हेलो डियर स्टुडेंट्स वेलकम बैक एक बार फिर आप लोग के बीच एक नए इंफॉर्मेशन के साथ तो फार्मेसी कॉंसिल आफ इंडिया से एक नोटिफिकेशन आया है क्या नोटिफिकेशन उसे के बारे में आपको बताने वाला हूँ तो जैसा कि आप देख रहें मै इसने वेब्टेज ओपेन किया है फार्मेसी कॉंसिल आफ इंडिया का यानि PCI Online.co.in और इसको जब क्लिक करेंगे तो पॉलिसी एंद सर्कुलर पे जब जाएंगे तो पॉलिसी एंद सर्कुलर पे जब हम जाएंगे फिर सको सर्कुलर पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद देखें तो 22.08.2024 का एक notification आया है regarding GPAT scholarship अब इसके click to view करेंगे और देखें क्या information आई है आब इसको जब करेंगे scholarship पे click PDF के open होगा और PDF में देखा जाए क्या लिखा है कि वाइस अगस 2024 का PDF है और इस PDF के बारे में GPAT scholarship के बारे में दिया गया है disbursement of GPAT scholarship to GPAT qualify student for the year of 23, 24 and 24, 25 तो यहाँ पर कह रहा है कि this is this hat has a reference to the subject seated above I am directed to inform that the council is in process of dispersing the stipend to the student who have passed GPAT examination in the year 2023 and 2024 onwards the disbursement will be released in the due course of the time यानि यह notification फिर उन्हों दिया कि जो GPAT की scholarship है 2023-24 में जिन बच्चों ने admission लिया और उन्हें GPAT qualify कि उनको अभी तक scholarship नहीं मिलिया है तो उसके लिए इन्होंने कहा है कि जो process है वो process हो रहा है और आपको stipend दिया जाएगा in due course time यानि course complete होने से पहले यानि second year आपका complete होने से पहले आप जो लोग GPAT qualify कि हैं उनको scholarship दे दी जाएगी साथ ही साथ यह भी कहा रहा है कि 2024-25 में जो लोग qualify कि हैं और जो लोग admission करेंगे उनको भी scholarship release कर दी जाएगी तो एक अच्छी news है GPAT qualify और जो qualify कि हैं जो बच्चे कि आपको अब stipend PCI द्वारा मिलेगा और इसका जल्दी notification फिर मिलेगा कि वो आपको जो आपकी scholarship यानि जो stipend है कैसे मिलेगी कब मिलेगी इसका फिर एक notification आएगा और मुझे जब जानकारी लगी तो मैं आपको बताऊंगा इसी तरह से कुछ और information के साथ फिर मिलेंगे next video में till then good bye have a nice day